और बड़ी खबर आ रही है, Kyiv में रूस के हवाई हमले का अलर्ट। जी हां, Kyiv में हवाई हमले का सायरन भी बज रहा है और ऐसा नहीं है कि ये केवल एक आज की घटना है। हर दिन आ, जब भी सुबह होती है Kyiv की, रात होती है Ukraine की, इसी तरीके से हवाई सायरन के साथ हो रही है। बर्बादी के निशान जगह जगह इस वक्त Ukraine में नजर आ रहे हैं। कुछ और तस्वीरें हम आपके सामने रख रहे हैं, किस तरीके से अटैक के बाद रिहायशी कॉम्प्लेक्सेस पूरी तरीके से ध्वस्त नजर आ रहे हैं। जिंदगी का नामो निशान यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है। और इसके अलावा Kyiv की बात करें तो एक बार फिर से वहां पर आ, हवाई सायरन सुने गए हैं। तस्वीरें आप देखें।
ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं, आपको एक बार फिर से हम बता देते हैं, उसके बाद सर बताएंगे, हमारे साथ श्रीवास्तव सर हैं कि किस तरह से एयर अटैक हुआ। आपको जो रास्ता हम दिखा रहे हैं उसके नीचे आपको कुछ जली हुई गाड़ियां नजर आ रही होंगी। ये यहां से रशियन काफिला गुजर रहा था जिस पर अटैक हुआ था, जो Kyiv की ओर बढ़ रहा था। उसके बाद क्योंकि जो हमले हो रहे थे इन्हीं बिल्डिंगों से हो रहे थे, इस वजह से उसमें एयर अटैक करके सारे बिल्डिंग, देखिए ये रू, रूसी गाड़ियां हैं, रशियन फोर्सेस की गाड़ियां थी जिन पे एम्बुश हुआ था, उसके बाद ये एयर अटैक हुआ था।
या
इसी बीच एक और बड़ी खबर आ रही है, Ukraine के बैटल जोन से ये बड़ी खबर। रूसी सेना Kyiv की तरफ तेजी से आगे बढ़ रही है। रूसी सेना के 60 किलोमीटर लंबे काफिले की लेटेस्ट सैटेलाइट फुटेज सामने आई है। 60 किलोमीटर लंबा ये काफिला। श्रीवास्तव जी, ये ताकत Russia की Ukraine को दिखाने के लिए काफी है। तुम्हारे जमीन पर हैं, तुम्हारे घर में हैं, तुम्हारी राजधानी से चंद किलोमीटर की दूरी पर हैं। जब चाहे कोलैटरल डैमेज कर सकते हैं, रूथलेस ऑपरेशन कर सकते हैं, लेकिन अभी भी टारगेटेड अटैक कर रहा है Russia.
बिल्कुल सही है। उनका आ, अभी आ, पूरे Ukraine में एयर डोमिनेंस हो गई है। पूरे Ukraine में उन्होंने जितने उनके अजोव सी का जो रास्ते थे, ब्लैक सी के जो रास्ते थे, उनको बंद कर दिया है। उस पर उनका पूरा आधिपत्य हो गया है। और और ये सेना उनकी जो 60 किलोमीटर लंबी है, जिसमें बख्तरबंद गाड़ियाँ हैं, टैंक्स हैं, लॉजिस्टिक्स व्हीकल्स हैं, इन्फेंट्री व्हीकल्स हैं, वो सारी की सारी जो है उनके दरवाजे पर खड़ी हैं। आइडिया है कि ये रूस की जो जो Ukraine की जो फाइटिंग will power है उसको झुकाना, ये उनका मेन मकसद है। वो चाहते हैं कि ये मैसेज उन तक पहुंचे कि आप अब लड़ नहीं सकते हैं, आप हमारी शर्तों पर तैयार हो जाएं और जो समझौते की वार्ता होने वाली है उस पर हमारी शर्तों पर आप समझौता करें। ये जो उनकी will power है
हम्म, बिल्कुल।
जी
उसको ख़त्म करने का एक
और सही, जाहिर सी बात है, जब सर यहाँ पर 60 किलोमीटर लंबा काफिला जो इतना घुस चुका है और जो पिछले सात आठ दिन से आपके बिल्कुल पड़ोस में आके बैठा हुआ था, यानी कि Kyiv के पड़ोस में ही, जब आपने कुछ अटैक नहीं किया, जब वो अंदर आए तो इसका मतलब साफ ही है कि आपने जो Ukraine पॉकेट्स में हो
अभी भी जो एम्बुश हो रहा है वो पॉकेट्स में ही हो रहा है।
सो सो अमित, जो अटैक नहीं किया या अटैक करने की क्षमता नहीं थी,
रहा है, ठीक है, दोनों मिला के देख लेते हैं,
एक
दोनों मिला के देखना पड़ेगा।
लेकिन हाँ, मैप के जरिए हम देखते हैं कि अटैक किस तरह से।
छोटा सा मैप हम आपके सामने रख देते हैं और फिर इस डिस्कशन को और आगे बढ़ाते हैं। अमित, Ukraine पर रूसी सेना किस तरीके से कहर बरपा रही है, हम सबसे पहले उन पॉइंट्स की बात करते हैं।
हाँ,
देखिए, रूस को हम देख रहे हैं, लुहांस्क, दोनेत्स्क, जिसे हम पूरा डोनबास का इलाका कहते हैं, ये आप देख रहे हैं। क्रीमिया पहले से ही Russia के पास है, अब उसका निशाना, उसका टारगेट कहाँ है? खेरसोन शहर जिसे वो अपने कब्जे में कर चुका है, मेलिटोपोल जहां पर अभी भी एयर स्ट्राइक की जा रही है, ज़ैपोरिज़िया जिसकी हमने लगातार बात बताई कि न्यूक्लियर रिएक्टर पावर प्लांट जो है वो भी अब उनके टारगेट पर है।
बिल्कुल हाँ अच्छा, मैं इसमें बता दूं, जो नंबर्स आप देख रहे होंगे आपको लग रहा होगा ये नंबर्स हमने क्यों दिए, आपको बता देते हैं नंबर्स हमने किस लिए दिए, क्योंकि अलग अलग फ्लैंक से देखिए यहां पर जो कीप में जो लड़ाई हो रही है, Kyiv में जो एक्सिस है जहां से फोर्सेस आई हैं वो बेलारूस की ओर से आई हैं, तो ये बेलारूस की वहां से बेलारूस एक्सेस खोला गया है जो
अमित,
करेक्ट, बिल्कुल।
यहां पर हमले के लिए। अब हम दिखाते हैं सुमी का जो आया था, एक बार मैप आ जाए, हाँ हाँ मैप को रोक, अगर यहां पर रोक दें।
सुमी का अगर ये मैप को रोक दीजिए,
अब आप देख रहे हैं सुमी में जो अटैक हो रहा है वो जो वो आ रहा है यहां से, आप देख रहे हैं रूस की ओर से, हम कह सकते हैं अलग एक फ्लैंक है, लेकिन नॉर्थ ईस्ट फ्लैंक है, लेकिन जो खार्किव है, खार्किव और जो डोनेस्क और यहां पर लुहांस्क है, यहां पर रोस्तोव शहर है, शायद रोस्तोव, रोस्तोव और इस इलाके से यहां पर एक फ्लैंक आ रहा है।
वो नॉर्थ ईस्ट फ्लैंक है,
और जो यहां पर जो क्रेमिया है, क्रेमिया से चौथा फ्लैंक निकल के वो गया, एक्सेस गया है, जो कि इस इलाके में ओडेसा, इसके बाद हम लोग
करेक्ट,
तब तो आप इसे पांचवा फ्लैंक कहें जो हमने नेवल फ्लीट देखी थी,
माइकोलेव में इलाके में जा रहा है, ब्लैक सी, और ब्लैक सी बोलते हो जो नेवल,
हाँ
काला सागर, ब्लैक सी, यहां पर हमने देखी थी नेवल फ्लीट नजर आई थी, जंगी बेड़ा जो हम कहते हैं, जंगी,
हाँ ब्लैक सी।
जो हाँ।
बिल्कुल वो नजर आया था।
सर अब जो लड़ाई, हाँ अब जो लड़ाई का बता दीजिएगा। हाँ
Kyiv सर, मुझे ऐसा तस्वीर में आप देखिए, Kyiv इस वक्त इस तरीके से घिरा हुआ है, यहाँ इस तरफ से, ये यहाँ अभी भी कोई जंग नहीं है,
करेक्ट, हाँ आप, आ,
वेस्ट में कुछ नहीं है
लेकिन इस तरफ से पूरा घिरा हुआ नजर आता है।
बिल्कुल बिल्कुल, ये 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 वाला जो एरिया है वो रूस से मिला हुआ है और इन्होंने सदर्न फ्लैंक भी खोल दिया है, ईस्टर्न फ्लैंक भी खोल दिया है, नॉर्थ ईस्टर्न फ्लैंक भी खोला हुआ है, नॉर्दर्न फ्लैंक भी खोला हुआ है।
क्योंकि फोकस इनका है।
तो आइडिया है कि चारों तरफ से। और एक बात और समझने की है अमित, ये इस इलाके में जो इनका ईस्टर्न Ukraine है उसमें most of the industrial townships are there, तो
बिल्कुल। और ये जो पूरा का पूरा आप इलाका हम देख रहे हैं खेरसों, इसके बाद यहां पर आप जापोर्जिया देख रहे हैं, इसके बाद आप दोनेस्क देख रहे हैं, मारियापोल देख रहे हैं, ये पूरा पूरा उनके पास आ चुका है अब।
और पूरा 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 आ चुका है। और ये देखिए, ये ब्लैक सी को उन्होंने वो कर लिया है, सी ऑफ अजोव को जो एक्सेस थी उसको खत्म कर दिया है।
एक और बहुत
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।